हाय फ्रेंड्स, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MPSUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश डेली CURRENT AFFAIRS की series47 के बारे में। और आज हम यहाँ पर बात करेंगे 21 AUGUST 2020 के CURRENT AFFAIRS की। तो 21 AUGUST 2020 से CURRENT AFFAIRS के जितने भी क्वेश्चन बन सके हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो यहाँ पर है, हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले के सत्येंद्र सिंह लोहिया को भारत सरकार ने Tenzing Norgay national adventure award के लिए चयनित किया है? ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो ये हैं सत्येंद्र सिंह लोधिया, इनका नाम है। ये एक जो है ये दिव्यांग हैं, ठीक है, और ये जो है मध्य प्रदेश के भिंड, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा, मध्य प्रदेश के भिंड जिले के महगांव ग्राम, ठीक है, महगांव जो है यहाँ पर महगांव के जो है ग्राम, महगांव के भी जो महगांव यहाँ पर जो गांव होगा उसके भी जो है ग्राम गाता, ठीक है, ग्राम जो है गाता निवासी हैं ये, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि ये जो है ये सत्येंद्र सिंह लोहिया इनका नाम है, ये दिव्यांग हैं और भारत सरकार ने इन्हें जो है Tenzing Norgay national adventure award के लिए चयनित किया है, ठीक है। ये कहाँ से हैं? तो मध्य प्रदेश के भिंड जिले के महगांव के ग्राम गाता निवासी हैं, ठीक है। और इनको ये जो अवार्ड है Tenzing Norgay national adventure award, इनको ये अवार्ड जो है सॉरी उनतीस अगस्त, ठीक है, 29 अगस्त को इनको ये जो है ये अवार्ड दिया जाएगा। दिल्ली में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है इनको ये अवार्ड देंगे, ठीक है, 29 अगस्त को इनको ये अवार्ड दिया जाएगा। और इन्होंने मतलब इनको ये अवार्ड क्यों दिया जा रहा है, तो सत्येंद्र ने 2018, ठीक है, 2018 में यूएसए के अगर हम बात करें तो यूएसए जो है यूएसए के कैटलीना चैनल, ठीक है, कैट लीना यहाँ पर लिखना है, कैटलीना चैनल, ठीक है, यूएसए के कैटलीना चैनल को जो है इन्होंने 11 घंटे, ठीक है, 11 आवर और 34 मिनट में जो है पार कर कीर्तिमान रचा था, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है कि जो है सत्येंद्र सिंह लोहिया ने यूएसए का जो है कैटलीना चैनल 11 घंटे और 34 मिनट में पार कर कीर्तिमान रचा था 2018 में, इसलिए इनको जो है Tenzing Norgay national adventure award Bharat सरकार द्वारा दिया जा रहा है और 29 अगस्त को, ठीक है। तो इतना इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है, क्वेश्चन जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है।
यहाँ पर अब हम बात करेंगे सेकंड नंबर क्वेश्चन की। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश में किसे कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के साथ ही नेता प्रतिपक्ष की भी ज़िम्मेदारी दी गई है? तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर हैं पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ पटेल, ठीक है। इनको जो है कांग्रेस के ये प्रदेश अध्यक्ष थे और अभी इसी के साथ ही इन्हें जो है नेता प्रतिपक्ष की भी ज़िम्मेदारी दे दी गई है। तो इनका नाम आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन भी जो है इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अब जो है सड़क से सदन तक कांग्रेस का चेहरा है जो वो कमलनाथ ही हैं और इनका सीधा मुकाबला शिवराज सिंह से है, ठीक है। उपचुनाव में भी जो है कमलनाथ बनाम शिवराज के नाम पर लड़े जाएँगे, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। ये मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और ये जो है कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष के साथ साथ अब जो है नेता प्रतिपक्ष की भी ज़िम्मेदारी इनको सौंप दी गई है। आगे हम यहाँ पर बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन की। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में देश के दस सबसे साफ शहरों की सूची में मध्य प्रदेश के कितने शहरों ने स्थान हासिल किया है, ठीक है। अगर हम यहाँ पर बात करें कि आ, मतलब कि देश के दस सबसे साफ शहरों की सूची में मध्य प्रदेश के कितने शहरों ने स्थान हासिल किया है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, इंदौर और भोपाल, ठीक है। इंदौर और भोपाल मध्य प्रदेश से हैं दो शहर, ठीक है। इन्होंने जो है सबसे साफ सबसे साफ शहरों की जो है मतलब कि टॉप टेन में जो है सबसे साफ शहरों की सूची के टॉप टेन में जो है तो इन दो शहरों ने अपना स्थान जो है बनाया है, इसमें स्थान हासिल किया है, ठीक है, टॉप टेन में। यहाँ पर अगर बात करें तो इंदौर इस रैंक में, ठीक है, फर्स्ट नंबर पर है और भोपाल इस रैंक में सेवेंथ नंबर पर है, ठीक है। सातवें नंबर पर भोपाल ने स्थान हासिल किया है सबसे साफ शहरों की सूची में और इंदौर ने प्रथम स्थान हासिल किया है। और इंदौर जो है ये लगातार चौथी बार सबसे साफ शहरों की सूची में प्रथम स्थान पर है, ठीक है। पिछले जो है तीन सालों से ये सबसे साफ शहरों की सूची लिस्ट जो है मतलब कि सूची जारी करी जाती है, उनमें इंदौर जो है चारों सालों में भी मतलब प्रथम आया है हर बार, ठीक है। तो अगर पिछले तीन साल की भी बात करी जाए, इस साल को इंक्लूड करके 2020 शायद, ठीक है, तो इंदौर ही प्रथम आया है चारों सालों में, ठीक है। तो इतना भी आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। लगातार चौथे साल जो है सबसे साफ शहर इंदौर ही रहा है और भोपाल जो है वो सातवें नंबर पर आया है। ये जो है ये स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 की जो है रिपोर्ट है, ठीक है। तो स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 आप नोट कर लेना, उसके अंतर्गत जो है सबसे साफ शहरों की सूची जो जारी करी गई थी उसमें जो है टॉप टेन में मध्य प्रदेश के कितने हैं, तो दो जो है शहरों को जोड़ा गया है, ठीक है।
और अगर बात करें तो स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 लीग के तीनों क्वार्टर में भी इंदौर अव्वल रहा है, ठीक है। और रैंकिंग में इंदौर ने, इंदौर मतलब इंदौर को सबसे ज़्यादा जो है five six four seven point five six जो है पॉइंट मिले हैं, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर आपको एक लिस्ट दिखा रही हूँ, उसमें भी आप देखेंगे कि टॉप टेन जो शहर की सूची है जिनको ये जो अवार्ड मिला है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर है यहाँ पर इंदौर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है सूरत, और इंदौर का अगर स्कोर देखें तो five six four seven point five six है, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर पर है टॉप टेन रैंक में सेकंड है सूरत जो गुजरात का शहर है। फिर है नवी मुंबई, फिर है विजयवाड़ा, ठीक है, फोर्थ रैंक पर। फिफ्थ रैंक पर अहमदाबाद है, सिक्स रैंक पर राजकोट है, सेवेंथ रैंक पर भोपाल है, एट्थ रैंक पर चंडीगढ़ है, नाइन्थ रैंक पर विशाखापट्टनम है और टेंथ रैंक पर बड़ौदा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो जो इंदौर है वो प्रथम रैंक पर है, ठीक है, और इसकी स्कोर है five six four seven point five six. और सेवेंथ रैंक पर है भोपाल जो मध्य प्रदेश से है ये दो शहर, ठीक है। भोपाल को जो स्कोर मिला है वो है five zero six six point three one, ठीक है। तो हालांकि स्कोर आपसे नहीं पूछा जाएगा लेकिन आपको फिर भी याद रखना है, ठीक है। तो इन दो शहरों के नाम आपको जो है याद रखना है और टॉप टेन की सूची के नाम भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश के कौन से शहर को self sustainable capital of India का खिताब दिया गया है? तो अगर हम यहाँ पर बात करें self sustainable capital of India का खिताब किसे दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, भोपाल, ठीक है। मध्य प्रदेश में जो है भोपाल शहर को self sustainable capital of India का खिताब दिया गया है। ये जो खिताब है ये जो है प्रदेश की राजधानी को दिया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसमें राजधानियों में जो है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल को चुना गया है self sustainable capital of India award के लिए, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है कैपिटल राजधानी के लिए, तो self sustainable capital of India award, ठीक है। ये जो खिताब है ये भोपाल को दिया गया है, मध्य प्रदेश की राजधानी को, ठीक है। और ये भी स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अंतर्गत दिए जाते हैं ये अवार्ड, ठीक है। और इसमें अगर बात करें तो भोपाल को self sustainable capital special category का अवार्ड मिला है, ठीक है। और इस बार जो है क्लीनेस्ट कैपिटल ऑफ इंडिया का खिताब भोपाल को नहीं मिल सका है, ठीक है। तो ये एक अवार्ड भी है क्लीनेस्ट कैपिटल ऑफ इंडिया, ठीक है, वो भी अवार्ड दिया जाता है। तो इस बार जो है भोपाल को ये नहीं मिला, मिल सका है कि क्लीनेस्ट कैपिटल ऑफ इंडिया का खिताब, ठीक है। तो इस बार भोपाल को कौन सा अवार्ड मिला है, तो self sustainable capital of India. और स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में जो है भोपाल की रैंक कौन सी है, तो सेवेंथ है, ठीक है, ऑल इंडिया में। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है।
आगे हम यहाँ पर बात करेंगे फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की। तो यहाँ पर है, हाल ही में मध्य प्रदेश स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभु राम चौधरी ने रायसेन की गैरतगंज तहसील में 11 करोड़ 70 लाख की लागत से बनने वाले कितने पुलों का शिलान्यास किया है? तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर होगा चार, ठीक है। मध्य प्रदेश के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं प्रभुराम चौधरी, इनका नाम आपको याद रखना है। तो इन्होंने अभी जो है रायसेन की गैरतगंज तहसील में चार पुलों का शिलान्यास किया है, ठीक है। और इन पुलों से क्या होगा, कई ग्रामों के लोगों को आवागमन की सुविधा होगी। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन की। यहाँ पर है, हाल ही में स्वच्छ सर्वे 2020 की टॉप 20 लिस्ट में मध्य प्रदेश की कितने महानगर शामिल किए गए हैं? तो आपको पता है, और अगर आपको नहीं भी पता है तो आपको पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश में जो है चार महानगर हैं, ठीक है, चार महानगर हैं मध्य प्रदेश में, ठीक है। और अगर हम बात करें इन चारों महानगरों की तो जो है इसमें कौन-कौन से हैं आपके, तो यहाँ पर है इंदौर, ठीक है, भोपाल, जबलपुर और यहाँ पर एक है ग्वालियर, ठीक है। ये चार महानगर हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश में ये चार महानगर हैं। और अगर हम बात करें कि स्वच्छ सर्वे 2020 की टॉप 20 की लिस्ट अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश के कितने महानगर शामिल किए गए हैं, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर होगा चार, ठीक है। स्वच्छ सर्वे 2020 की अगर टॉप 20 की लिस्ट देखी जाए तो उसमें जो है मध्य प्रदेश के जो चारों महानगर हैं इन चारों को शामिल किया गया है, ठीक है। तो ये जो है बहुत गर्व की बात है मध्य प्रदेश के लिए कि टॉप 20 में जो है मध्य प्रदेश के जो चार महानगर हैं इनको शामिल किया गया है। तो ये भी जो है आपके लिए एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर यहाँ पर हम इनकी रैंक की बात करें तो इंदौर की रैंक जो है फर्स्ट है, भोपाल की रैंक सेवेंथ है, ये टॉप टेन की सूची में शामिल हुए हैं। और उसके बाद हम बात करें तो ग्वालियर की जो रैंक है ये थर्टीन्थ रैंक है ग्वालियर की, ठीक है, तेरहवीं रैंक है। और जबलपुर की बात करें तो जबलपुर कहाँ किस रैंक पर है, तो सत्रहवीं रैंक है जबलपुर की, ठीक है, सेवन सेवनटीन्थ रैंक है जबलपुर की, ठीक है। तो टॉप ट्वेंटी की लिस्ट में मध्य प्रदेश के जो चार महानगर हैं चारों को शामिल किया गया है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश में अगर ये पूछा जाए कि कितने महानगर हैं तो चार महानगर हैं। और स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 की रिपोर्ट या लिस्ट में जो है सूची में चारों महानगरों को शामिल किया गया है, ठीक है। और रैंक भी आपको याद रखनी है, इंदौर प्रथम पर है, ठीक है, भोपाल सेवेंथ रैंक पर है, जो है ग्वालियर थर्टींथ रैंक पर और जबलपुर सत्रहवीं रैंक पर है, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है।
तो आज के जो स्टैटिक सॉरी आज के जो करंट अफेयर के क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो गए हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे स्टैटिक जीके के क्वेश्चन की। तो यहाँ पर जो है फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में क्रांतिकारी दल की स्थापना कहाँ की गई थी। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक सही आंसर है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। और सेकंड नंबर क्वेश्चन भी आपको जो है कमेंट बॉक्स में बताना है कि भोपाल राज्य हिंदू सभा की नींव जो है वो किसने डाली थी। तो चार ऑप्शन है, एक राइट है। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको जो है कमेंट बॉक्स में बताना है और दूसरे दिन मैं इनके जो आंसर है वो आपको यहाँ पर बताऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर बात करते हैं हम 20 अगस्त 2020 के क्वेश्चंस की स्टैटिक जीके के। तो इसमें फर्स्ट था कि मध्य प्रदेश के किस जिले में कालिदास समारोह मनाया जाता है। तो ऑप्शन राइट ऑप्शन था उज्जैन, ठीक है। सभी का ये सही था जितने लोगों ने भी जो है कमेंट बॉक्स में आंसर दिया था। और यहाँ पर अगर हम बात करें सेकंड क्वेश्चन की, तो यहाँ पर है कि ओरछा उत्सव कहाँ मनाया जाता है। तो ये जो है ये सभी का गलत था, सभी लोगों ने जो है ओरछा जो है राइट आंसर बताया था, जबकि ओरछा नहीं है। ओरछा उत्सव जो है ये टीकमगढ़ में, मध्य प्रदेश के, ठीक है, टीकमगढ़ जिले में मनाया जाता है ओरछा उत्सव, ठीक है। तो इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है, इसीलिए मैंने क्वेश्चन दिया था, मुझे पता था कि काफ़ी लोगों का गलत होगा और आप लोगों ने बाई किया है, ठीक है। तो ओरछा उत्सव जो है ये टीकमगढ़ में मनाया जाता है मध्य प्रदेश के। आप इसकी डिटेल वगैरह अगर आपको जाननी है तो आप लोग जो है सर्च कर सकते हैं, ओके। तो इस टाइप से ये जो क्वेश्चन ये कंप्लीट हो गए हैं। तो thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.